Welcome dear student to the online classes of SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal. My name is Suvarna Patil. Today we are going to learn standard third और सब्जेक्ट है हिंदी। आज हम लोग हिंदी की जो फोर्थ नंबर की पोयम है वो देखेंगे। उसका नाम है तितली। देखो बच्चों, तितली हमें बहुत प्यारी होती है क्योंकि उसके जो कलर्स रहते हैं, रंग रहते हैं, वो बहुत रंगी बिरंगी और आकर्षक होते हैं। रंग बिरंगी नीली पीली प्यारी प्यारी न्यारी तितली। कैसी होती है तितली? रंगी बिरंगी होती है, नीली पीली और बहुत प्यारी प्यारी होती है। कितने सुंदर लगती है वो, किसे रंग चुराती हो। देखो, ऐसी कल्पना की है कि वो सबसे सुंदर लगती है, लेकिन इतने कलर इतने रंग वो कहाँ से चुरा कर लाती हो। फूलों का रस लेकर अपनी भूख मिटाती रहती हो। देखो, जो पुष्प होते हैं, जो फूल होते हैं, उनका वह जो आ, क्या करती है, रस चुराती है और रस चूस के वह अपनी भूख को मिटाती है। फूलों में छिप जाती हो, वहाँ वहाँ मंडराती हो, पीछे पीछे भागूं तो मैं हाथ नहीं क्यों आती हो। देखो, कहाँ पे छुपती है वह? फूलों में। यदि आप उस तितली को पकड़ने के लिए जा भागो या उसके पास जाओ तो वो क्या हो जाती है, तुरंत वहाँ से भाग जाती है। वह आसानी से हमारे हाथ लगती है क्या? नहीं, क्योंकि अगर वह किसी फूल पे बैठी हो और आप वहाँ पे धीरे धीरे से जाओ, लेकिन आप वहाँ पे उसे पकड़ो तो उस समय वह वहाँ से भाग जाती है। वह आसानी से हमारे हाथ नहीं लगती है। इतराती इठलाती हरदम खुश रहना सिखलाती हो। देखो, हरदम तितली हमें क्या संदेश देती है कि हमेशा खुश रहना, खुश रहना सिखलाती है वो। और साथ ही साथ उसके जो कलर होते हैं वह बहुत आकर्षक होते हैं और वह सबको भाती है। लेकिन अगर आप उसके पास जाओ उसे पकड़ने के लिए तो वो हमारे हाथ में आती है क्या? नहीं, वह तुरंत वहाँ से भाग जाती है। ऐसी ये तितली है और उस पे उसके आधार पर ये पोयम हमें दी गई है कि जो तितली है वह कैसी रहती है, बहुत सुंदर रहती है और वह सबको पसंद आती है। लेकिन वो उसे पकड़ने के लिए हम जाओ तो वह तुरंत भाग जाती है। ठीक है, thank you friends, like and subscribe our channel.